Hello and welcome you all dear students. Finally JKSSB ने नंबर ऑफ कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट कर लिए हैं। जो Physical होने वाला है उसके लिए कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हो चुके हैं। ठीक है, अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे इन्होंने जो रेशो ली है वन is to six है, यानी एक पोस्ट के लिए इन्होंने सिक्स कैंडिडेट्स लिए हैं। ठीक है, ओपन में इन्होंने लिए हैं thirty six hundred and six candidate. ठीक है, फिर बाकी कैटेगरीज में इसी रेशो के हिसाब से इन्होंने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स लिए हैं। जहां पे इनको एक वैकेंसी है वहां पे इन्होंने क्या किए हैं, सिक्स कैंडिडेट को Physical के लिए बुलाया है। Because यहाँ पे सारे कैंडिडेट्स नहीं जाएंगे, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स इसमें हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया है, वो केस की प्रेपरेशन कर रहे थे या बाकी एग्जाम की प्रेपरेशन कर रहे हैं जो कि Physical में जाएंगे ही नहीं। एक चीज़, दूसरी चीज़ यहाँ पे ये है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका Physical होगा ही नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे जो आपके पास जो Physical है, अब जो पहले पहले वाले बच्चे हैं, यानी जिनको लगता है कि हम जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं उनके अंदर जिनको लगता है वो तो अच्छी तरह से रनिंग करेंगे, लेकिन जिनको लगता है कि हम बहुत ज़्यादा नीचे हैं, जैसे जिसका रैंक अब थर्टी सिक्स हंड्रेड होगा, यहाँ पे अगर हम बात करेंगे जो कैंडिडेट बॉटम पे हैं, इनको अब ये लग रहा है कि हमारी सिलेक्शन पॉसिबल नहीं है, यहाँ पे जो टॉप कैंडिडेट्स होंगे, जितने भी ओपन में सिलेक्ट होंगे वही यहाँ पे सिलेक्ट होंगे, हम यहाँ पे रनिंग क्या करेंगे, कैसे हम प्रिपरेशन करेंगे, लास्ट पे तो हम सिलेक्ट होने वाले नहीं हैं। लेकिन यहाँ पे मैं हर एक एस्पिरेंट को ये सजेस्ट करूँगा, आप अच्छे से रनिंग कीजिए, अच्छे से आप प्रेपरेशन कीजिए, because यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट्स हैं हर एक को मौका मिलेगा। Because कुछ ऐसे कैंडिडेट्स होंगे जो रनिंग क्वालिफाई नहीं करेंगे। अगर फॉर एग्जांपल एक वैकेंसी है, ठीक है, उसमें इन्होंने क्या किए हैं, सिक्स कैंडिडेट को बुलाया है, इसमें दो ऐसे होंगे जो तो Physical अटेंड ही नहीं करेंगे, उसके बाद चार कैंडिडेट्स बचे, इसमें फिर कुछ कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो Physical क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हो सकता है जो ये लास्ट वाले कैंडिडेट्स हैं इनका भी नंबर आ जाए। ठीक है, फिर यहाँ पे जो कैटेगरी वाले हैं, ठीक है, जो यहाँ पे बॉटम में कैटेगरी वाले हैं वो तो यहाँ पे एक हिसाब से टॉपर ही हैं, जो अगर जैसे फॉर एग्जांपल ए एल सी है या आर बी ए है या ई डब्ल्यू एस है, ठीक है, अगर ये ओपन में हैं, ओपन के बॉटम में भी हैं, लेकिन ये अपनी कैटेगरी में टॉपर हैं, इनको तो बहुत ही अच्छी तरीके से रनिंग करनी है। इसी तरह से यहाँ पे कैटेगरी वाले भी हैं, एससी हैं, फिर एसटी हैं, फिर आरबीए वगैरह वगैरह। एक चीज़ और मैं यहाँ पे कहूँगा, जो बच्चे बॉटम में हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये वाले बच्चे हैं, बहुत ही कम उनका रैंक है, वो Physical भी साथ करो, Physical की प्रेपरेशन भी करो एंड साथ साथ में वो वी एल डब्ल्यू की प्रेपरेशन भी करेंगे, ठीक है। Because अगर उनका फॉर एग्जांपल Physical क्वालिफाई हो गया, उसके बाद उनका क्वालिफाई नहीं हो गया, तो वो वी एल डब्ल्यू की भी प्रेपरेशन करेंगे तो वहाँ से भी उनका आराम से हो सकता है। तो Physical भी करो, अगर आप मॉर्निंग एंड इवनिंग में एक घंटा दोगे या दो घंटे दोगे, एक घंटा काफ़ी है, एक घंटा सुबह एक घंटा शाम को, या आप सुबह ही दो घंटे दे दोगे तो फिर बाकी दिन आप आराम से वी एल डब्ल्यू की प्रेपरेशन कर सकते हो, ठीक है। आपने फुली जो है Physical के पीछे नहीं लगाना है, जिनका रैंक बहुत कम है, ठीक है, उनके लिए मैं कह रहा हूँ, वो वी एल डब्ल्यू की भी तैयारी करेंगे, या अगर उन्होंने फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट के लिए भरा है उसकी भी प्रेपरेशन करेंगे, तो इस तरह से वो Physical भी कर सकते हैं। एंड अगर उनका Physical नहीं हुआ तो वो आराम से वी एल डब्ल्यू है या फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट है तो उसके लिए वहाँ पे अपीयर आराम से हो सकते हैं एंड वहाँ पे भी उनका स्कोर अच्छा आ सकता है, ठीक है। बाकी रही डेट की बारी, तो जल्दी ही Physical की डेट आ जाएगी। अब आप शॉर्टलिस्ट हो चुके हैं तो जल्दी आपको पता चल जाएगा कब आपकी रनिंग होगी, ठीक है। So all the best.